हेलो बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, आज का एग्ज़ाम जो Navodaya Vidyalaya क्लास सिक्स्थ का हुआ उसका हमने कंप्लीट सॉल्यूशन देख लिया, साथ में आपको आंसर की भी बता दिए गए, जितने भी क्वेश्चन थे उसके आंसर आपने देख लिए, ठीक है। अब पेपर कैसा आया था, ठीक है, पेपर को एनालाइज करने के बाद पता चलेगा पेपर कैसा था, कट ऑफ कितने जाने की संभावना, मतलब पेपर के हिसाब से क्वेश्चन पेपर बच्चों ने किस हिसाब से सॉल्व किए, उस हिसाब से कितने नंबर में उनका सिलेक्शन होने का चांस है, इस वीडियो में हम देखेंगे। अगर बात करें हम मेंटल एबिलिटी से, ठीक है, पहले अगर बात करें मेंटल एबिलिटी से, तो मेंटल एबिलिटी, ठीक है, तो मेंटल एबिलिटी के समझिए आप सभी कितने क्वेश्चन, एक क्वेश्चन में वो था बस जिसमें डाउट था, बाकी तो कोई मतलब हार्ड नहीं था, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन आया था। कितना क्वेश्चन जो आया था मेंटल एबिलिटी क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल थे, ठीक है। मैथ्स की बात करें, मैथ्स में तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन पेपर आया था। जिन बच्चों ने नॉर्मल जो ज्योमेट्री का पोर्शन पढ़ा होगा, ठीक है, पढ़ाया गया आपको बहुत अच्छे से, डेटा इंटरप्रिटेशन पढ़ा होगा, तो बिल्कुल उनको कोई भी कठिनाई नहीं होगी। केवल तीन क्वेश्चन ही जो नए सिलेबस से ऐड हुए हैं, बाकी तो पुराना सिलेबस था, बस तीन ही क्वेश्चन तो ऐड हुए थे, सिंपल सा था, बिल्कुल सिंपल आया था, हार्ड नहीं आया था, जैसा पढ़ाया था बिल्कुल उसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर आया था, ठीक है, सिंपल हो गया। अगर बात करें लैंग्वेज की, ठीक है, लैंग्वेज, ठीक है, तो इसमें आप कह सकते हैं सिंपल टू क्या है, मीडियम टू हार्ड समझिए, मीडियम मतलब मीडियम से ऊपर लेवल का क्वेश्चन आए थे, क्योंकि इसमें थोड़ा दिमाग लगाना था, केवल डायरेक्ट पैसे से आपको आंसर नहीं लिखना था या डायरेक्ट ग्रामर पूछ दिया गया, ऐसा नहीं, आपको दिमाग लगाना था, सोचना था, ठीक है। फ्रेजेस से रिलेटेड क्वेश्चन हो गए थे, आपसे डायरेक्ट अपोजिट वर्ड पूछ लिया था या उसका अर्थ पूछ लिया था, ठीक है, या नॉर्मल आपसे नॉर्मल अगर बात करें तो शब्द भेद में कौन सा आएगा, पार्ट ऑफ स्पीच का क्वेश्चन था, एक एडजेक्टिव वाला था ना विशेषण का, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो मतलब ये समझिए मीडियम से थोड़ा हाई लेवल का था, बाकी दो मेंटल एबिलिटी और मैथ्स की बात करें बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पेपर आया था। अब देखिए उसी हिसाब से कट ऑफ कितने जाने की संभावना है, क्योंकि कुछ राज्य समझिए जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश के कुछ इलाकों में, ठीक है, और नॉर्थ ईस्ट के कुछ राज्यों में क्या है एग्जाम चार नवंबर को, ठीक है, बाकी सभी बच्चों का एग्जाम तो बीस जनवरी को होने वाला है, तो उन आइडिया ले सकते हैं किस प्रकार का क्वेश्चन आया, उनको भी सॉल्यूशन देखना है, उनको भी क्वेश्चन देखना है किस प्रकार से, क्योंकि अच्छे से प्रैक्टिस करनी है ना। देखिए तो उस हिसाब से कट ऑफ कितने जाने की संभावना है। अगर बात करूं जनरल कैटेगरी की, अर्बन और ठीक है शहरी और ग्रामीण, तो बॉयज और गर्ल्स के लिए देखिए कितने कितने कट ऑफ जाने की संभावना है। दोनों मैंने बनाया है, अर्बन और, और दोनों में डिवाइड किया है, शहरी और ग्रामीण में, ठीक है, बॉय और गर्ल्स, इसको नोट कीजिएगा आप सभी, जो भी जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एक बार देख लीजिएगा, अपने रूरल से फॉर्म भरा था या फिर अर्बन से, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। जनरल कैटेगरी का देख लिया, अब बारी ओबीसी की। ओबीसी कैटेगरी वाले बच्चे के लिए फिर मैंने शहरी और ग्रामीण में डिवाइड किया हुआ है, बॉय और गर्ल्स, फिर ग्रामीण में भी बॉय और गर्ल्स। तो देखिए इतने नंबर पे आपके सिलेक्शन के चांस है, इससे कम नंबर, ठीक है, एक कट ऑफ मार्क्स इतने जाने की संभावना है, ठीक है, क्योंकि पेपर बहुत सिंपल आया था, ठीक है। एससी कैटेगरी में देखें अर्बन और रूरल की देखें तो शहरी ग्रामीण में बॉय और गर्ल्स के लिए देख सकते हैं कट ऑफ कितने नंबर जाने की संभावना है, ठीक है। एसटी कैटेगरी में देख लीजिए, इतने नंबर जाने की संभावना है, ठीक है। बस ये नंबर सिंपल सा, आप सिंपल सा वीडियो था कि पेपर कैसा आया था, कौन सा पोर्शन हार्ड आया था, ठीक है, कैसे क्वेश्चन आने की संभावना है, साथ में CUT-OFF कितना जा सकता है, क्योंकि पेपर हमने देख लिया इस हिसाब से कितना CUT-OFF बन सकता है, ठीक है। बच्चों ने कुछ आंसर दिए हैं, कुछ बच्चों ने बहुत अच्छे से अपने क्वेश्चन पेपर भेजे हैं, उसमें टिक किए हैं, तो लगभग जो टिक किया वही तो उन्होंने आंसर लगाया होगा ना, तो बहुत अच्छे से उनका रिस्पॉन्स रहा। कुछ बच्चों ने गलती भी की है, कुछ बच्चों ने बहुत अच्छे पेपर किया, तो आप सभी को आइडिया लेना है, सीख लेना है जो बीस जनवरी को एग्जाम देने वाले, ठीक है। तो देखिए जो बच्चे सैनिक स्कूल के Navodaya Vidyalaya की तैयारी कर, कर रहे हैं तो हमारे पास नवोदय अल्फा बैच है। सैनिक स्कूल की तैयारी करें तो सैनिक अल्फा बैच, जिससे आप बहुत अच्छी ढंग से तैयारी कर सकते हैं। इसमें देखिए सैनिक स्कूल की बात करें तो sainik school maths, GK, GI, language सब कुछ बहुत ही बेहतरीन ढंग से आ जाएगा और जो सी, मतलब सिलेबस आपका समय रहते कंप्लीट हो जाएगा जब भी एग्जाम होगा उससे पहले तक, ठीक है। साथ में बात करें Navodaya Vidyalaya की तो बीस जनवरी को एग्जाम है, तो अभी हमारा लेटेस्ट बैच, बैच फोर चल रहा है जिसमें सिलेबस आपका चल रहा है, बहुत अच्छे ढंग से आपको Navodaya Vidyalaya की तैयारी कराई जा रही है, तो उसमें जुड़कर आप बहुत अच्छे ढंग से तैयारी कर सकते हैं। साथ में रिकॉर्डेड बैच की मैं बात करूं तो अर्जुन बैच है, ठीक है, अर्जुन बैच, इससे भी आप Navodaya Vidyalaya क्लास सिक्स की तैयारी कर सकते हैं, जो एग्जाम आपका बीस जनवरी को होने वाला है। बच्चों ने कितने अच्छे से इस बार का पर दिया, कितना सिंपल क्वेश्चन आए थे, सब कुछ पढ़ाया गया। इस बार जो नया सिलेबस में ऐड किया गया आपका डेटा इंटरप्रिटेशन और ज्योमेट्री का जो पोर्शन था, तो सब कुछ तो आया ना, जितनी चीजें आपने पढ़ी, ठीक है। इसी तरीके से आपको भी तैयारी करनी है, अच्छे से पढ़ना है, आप सभी को तो सब कुछ आता है और आप सभी को भी बताना है कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। जिन बच्चों ने एग्जाम नहीं भी दिया, क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन तो आपके सामने थे, तो आपको देख के बताना है कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे थे, ठीक है, कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। अगर आप एग्जाम देते तो आपके कितने नंबर आते हैं, सभी को बिल्कुल बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अब जिन बच्चों का एग्जाम होने वाला है बीस जनवरी को, अब एग्जाम ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस की, ठीक है। मॉक टेस्ट, मॉडल पेपर में बहुत सारे, जिस प्रकार से आपका एग्जाम का जो क्वेश्चन पेपर होता है उसी प्रकार से मॉडल पेपर और मॉक टेस्ट में क्वेश्चन होते हैं, तो आप सभी को भी अच्छे से प्रैक्टिस करना है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की, ताकि अच्छे से आप एग्जाम में सफलता हासिल कर सके, ठीक है। तो आपको द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर मॉडल पेपर, मॉक टेस्ट मिल जाएंगे हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम में, तो आप द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल कीजिए और उसमें इनरोल होकर अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं। अगर कोई दिक्कत आ रही कोर्स से रिलेटेड, बैच से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर six two six zero three double eight six three six one पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। साथ में द्रोण स्कूल के Telegram channel और यूट्यूब चैनल को आप सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक जरूर कर देंगे, ठीक है। तो आप सभी को कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताना है कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं, ठीक है। जो बच्चा अभी वीडियो देख रहा है, क्वेश्चंस इससे पहले मैंने बता दिया, डिटेल सॉल्यूशन भी हो चुका है, आंसर की भी बता जा चुका है। आप सभी कमेंट बॉक्स में लिखने कि कितने आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपके नंबर कितने आ रहे हैं, ताकि मैं देखकर आप सभी को बता सकूं, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।